मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार मन की बात में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जुलाए का महिना यानि मौनसुन का महिना बारिश का महिना बिते कुछ दिन प्राकृतिक आपदाओं के कारण चिन्ता और परेशानी से भरे रहे हैं यमुना समेत कई नदियों में बार से कई इलाकों में लोगों को तकलीफ उठाने पड़ी है पहडी इलाकों में भुस्खलन की घटनाएं भी हुई है इसी दवरान देश के पस्चिम हिस्से में कुछ समय पूर्व गुजरात के इलाकों में बीपर जॉय साइक्लोन भी आया लेकिन साथियों इन आपदाओं के बीच हम सब देश वास्वे ने फिर दिखाया है कि सामोहिक प्रयास की ताकत क्या होती है स्थानिय लोगों ने हमारे एंडिय आरब के जवानों ने स्थानिय प्रशाशन के लोगों ने दिन राट लगा कर ऐसी आपदाओं का मुकाबला किया है किसी भी आपदा से निपटने में हमारे सामर्थ और समसाधनों के भूमिका बड़ी होती है लेकिन इसके साथ ही हमारी सम्वेदन सिल्का और एक दूसरे का हाथ थामने की भावना उतनी ही एहम होती है सरवजन हिताय की यही भावना भारत की पहचान भी है और भारत की ताकत भी है साथियों बारिस का यही समय ब्रुक्षा रोपण और जल्न सवरक्षन के लिए भी उतना ही जरूरी होता है आजादी के अमरुत महोसव के दुरवान बने साट जार से जादा अमरुत सरववरों में भी रोनक बढ़ गई है अभी पचास हजार से जादा अमरुत सरववरों को बनाने का काम चल भी रहा है हमारे देशवासी पूरी जागरुक्ता और जिम्मेदारी के साथ जल्न सवरक्षन के लिए नए नए प्रहास कर रहे हैं आपको याद होगा कुछ समय पहले मैं MP के शडूर गया था वहां मेरी मुलाकात पकरिया गाउं के आदिवासी भाई भेनों से हुई थी वहीं पर मेरी उनसे प्रकृती और पानी को बचाने के लिए भी चर्चा हुई थी अभी मुझे पता चला है कि पकरिया गाउं के आदिवासी भाई भेनों ने इसे लेकर काम भी शुरू कर दिया है यहां प्रशासन की मदद से लोगों ने करी सों कुओं को वार्टर रिचार्ट सिस्टेम में बदल दिया है बारिस का पानी अब इन कुओं में जाता है और कुओं से ये पानी जमीन के अंदर चला जाता है इससे इलागे में भू जलस्तर भी दिरे दिरे सुधरेगा अब सभी गाउवालों ने पूरे ख्षेत्र के करीब करीब आंट सो कुए को रिचार्ट के लिए उप्योग में लाने का लक्ष बनाया है ऐसी ही एक उत्सावर्दक खबर यूपी से आई है कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश में एक दिन में तीस करोड पैड लगाने का रेकॉर्ड बनाया गया है इस अभियान के शुरुवात राज्य सरकार ने की उसे पूरा वहां के लोगों ने किया ऐसे प्रयास जन भागीदारी के साथ साथ जन जागरण के भी बड़े उदारण है मैं चाहूंगा कि हम सब भी पैड लगाने और पानी बचाने के इन प्रयासों का हिस्सा बने मेरे प्यारे देशभाच्यों इस समय सावन का पवित्र महिना चल रहा है सदासिव महदेव की साधना आरात्ना के साथ ही सावन हर्याली और खुश्यों से जुड़ा होता है इसलिए सावन का अध्यत्मिक के साथ ही सांस्कृतिक द्रश्टिकोंड से भी बहुत महत्परा है सावन के जूले, सावन की महदी, सावन के उत्सव यानि सावन का मतलब ही आनन्द और उल्लास होता है साथियों, हमारी इस आस्था और इन परंपराओं का एक पक्ष और भी है हमारे ये पर्व और परंपराएं हमें गतिशिल बनाते हैं सावन में सिव आराधना के लिए कितने ही भक्त कावड यात्रा पर निकलते हैं सावन की वज़े से इन दिनों बारा जोतर लिंगों में भी खूब स्रधालू पहुँच रहे हैं आपको ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि बनारस पहुँचने वाले लोगों की संख्या भी रिकॉर्ड तोड रही है अब काशी में हर साल दस करोड से भी जादा परियतक पहुच रहे हैं अयुद्या, मतुरा, उज्जेन जैसे तिर्थों पर आने वाले स्रधालूओं की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है इससे लाखों, गरीबों को रोजगार मिल रहा है उनका जीवन यापन हो रहा है ये सब हमारे सांसकृतिक जन जागरण का परणाम है इसके दर्शन के लिए अब तो पूरी दुनिया से लोग हमारे तिर्थों में आ रहे हैं मुझे ऐसे ही दो अमेरिकन दोस्तों के बारे में पता चला है, जो कैलिफोनिया से यहां अमरनात यात्रा करने आए थे इन विदेशी महमानों ने अमरनात यात्रा से जुड़े स्वामी विवेकानन के अनुभ़ाँ के बारे में कहीं सुणा था उससे उन्हें इतनी प्रिणा मिली कि खुद भी अमरनात यात्रा करने आ गए यही से भगवान भोले नात का आशिरवाद मानते हैं यही भारत की खास्चियत है कि सबको अपनाता है सबको कुछ न कुछ देता है ऐसे ही एक फ्रेंच मुल्क की महिला है सारलोट शोपा बीते दिनों जब मैं फ्रांस गया था तो इन से मेरी मुलाकात हुई थी सारलोट शोपा एक योगा प्रक्टिशनर है योगा टीचर है और उनकी उम्र सो साल से भी ज़्यादा है वो सेंचरी पार कर चुकी है वो पिछले चालिस साल से योग प्रक्टिश कर रही है वो अपने स्वास्त और सो साल की इस आयू का स्रे योग को ही देती है वो दुनिया में भारत के योग विज्यान और इसकी ताकत का एक प्रमुक चहरा बन गई है इन से हर किसी को सिखना चाहिए हम न केवल अपनी विरासत को अंगीकार करें बलकि उसे जिम्मेदारी के साथ विश्व के सामने प्रस्तूत भी करें और मुझे खुशी है कि ऐसा ही एक प्रयास इन दिनों उज्जेन में चल रहा है यहां देश भर के अठारा चित्रकार पुरानवपर आधारित आकरसक चित्रकथाएं बना रहे हैं यह चित्र, बुंदी शैली, नातद्वारा शैली, पहाडी शैली और अपभ्रहुश शैली जैसी कई विशिष्ट शैलियों में बनेंगे इन्हें उज्जेन के त्रिवेडी संग्राले में प्रदर्सित किया जाएगा यानि कुछ समय बाद जब आप उज्जेन जाएंगे तो महाकाल, महालोक के साथ-साथ एक और दिव्यस्थान के आप दर्शन कर सकेंगे साथियों, उज्जेन में बन रही इन पेंटिंग्स के बात करते हुए, मुझे एक और अनोखी पेंटिंग के आद आ गई है ये पेंटिंग राजकोट के एक आर्टिस्ट प्रभाद सिंग मोडभाई बरहाड जी ने बनाई थी ये पेंटिंग छत्रपती वीर सिवाजे महाराज के जीवन के एक प्रसंग पर आधारित थी आर्टिस्ट प्रभाद बाई ने दर्शाया था कि छत्रपती सिवाजे महाराज राज्या भिशेक के बात अपनी कुल्देवी तुल्जा माता के दर्शन करने जा रहे थे तो उस समय क्या माहूर था अपनी परंपराओं अपनी धरोहरों को जीवन रखने के लिए हमें उन्हें सहजना होता है उन्हें जीना होता है उन्हें अगली पीजी को सिखाना होता है मुझे खुशी है कि आज इस दिशा में अनेकों प्रयास हो रहे हैं मेरे प्यारे देश वास्यों, कई बार जब हम ecology, flora, phona, biodiversity जैसे सब्द सुनते हैं, तो कुछ लोगों को लगता है कि ये तो specialized subject है, इनसे जुड़े expert के विशय हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, अगर हम बाकई प्रक्रती प्रेम करते हैं, तो हम अपने छोटे छोटे प्रयासों से भी बहुत कुछ कर सकते हैं, तमिलनाडु में बाड़ा बल्ली के एक साथी है सुरेश रागवन जी, रागवन जी को painting का शोक है, आप जानते हैं, painting कला और केनवास से जुड़ा काम है, लेकिन रागवन जी ने ताय किया कि वो अपनी painting के जरिये पेड, पौंधों और जीव जनतों की जानकारी को समरक्षित करेंगे, वो अलग-अलग फ्लोरा और फोना की painting बना कर उनसे जुड़ी जानकारी का documentation करते हैं, वो अब तक दर्जनों ऐसी चिडियाओं की, पशुओं की, और शीट्स की painting बना चुके हैं, जो विलुप्त होने की कगार पर है, कला के जरिये, प्रकृति की सेवा करने का ये उधारन वाकई अध्भूत है, मेरे पहरे देश भाचियों, आज मैं आपको एक और दिल्चस्प बात भी बताना चाहता हूँ, कुछ दिन पहले सोशल मिडिया पर एक अधभूत क्रेज़ दिखा, अमेरिका ने हमें सो से जादा दुरलब और प्राचिन कलाकृतियां वापस लवटाई है, इस खबर के सामने आने के बाद सोशल मिडिया पर इन कलाकृतियों को लेकर खोब चर्चा हुई, युवाओं में अपनी विरासत के प्रतिगर्व का भाव दिखा, भारत लवटी ये कलाकृतियां डाई हजार साल से लेकर डाई सो साल तक पुरानी है, आपको यह भी जानक कर खुशी होगी कि इन दुरलब चीजों का नाता देश के अलग-अलग शेत्रों से हैं, यह टेरकोटा, स्टोन, मेटल और लकडी के इस्तमाल से बनाई गई हैं, इन में से कुछ तो ऐसी हैं, जो आपको आश्री से भर देंगी, आप इने देखेंगे, तो देखते ही रह इन में ग्यारवी सताब्दी का एक खुब सुरत सेंड, स्टोन, स्कल्प्चर भी आपको देखने को मिलेगा, इन्रुत्य करती हुई एक अफसरा की कलाकृती हैं, जिसका नाता मध्यप्रदेश से हैं, चोल, युक की कई मुर्तियों भी इन में सामिल हैं, देवी और भगवान मुर्गन की प्रतिमाय तो बाहरवी सताब्दी की हैं, और तमिल नाडु की वैभव साली संस्कृती से जुड़ी हैं, भगवान गणेश की करीब एक हजार वर्ष पुरानी कांसे की प्रतिमा भी भारत को लवटाई गई हैं, ललितासन में बैठे उमा महेश्वर की एक मुर्ति ग्यारवी सताब्दी की बताई जाती हैं, जिसमें वे दोनों नंदी परासिन हैं, पत्थरों से बनी जैन तिर्थरकरों की दो मुर्तियां भी भारत वापिस आई हैं, भगवान सुर्यदेव की दो प्रतिमाय भी आप मन महोलेंगी हैं, इन में से एक बनी हैं, वापस लोटाई गई चीजों में लकडी से बना एक पैनल भी हैं, जो समुद्र मन्थन की कथा को सामने लाता है, 16-17 सदी के इस पैनल का जुडाव दक्षिन भारत से हैं, साथियों, यहां मैंने तो बहुत कभी नाम दिये हैं, जिबकि देखें तो यह लिष्ट बहुत लंबी हैं, मैं अमरीकी सरकार का अभार करना चाहूंगा, जिन्होंने हमारी इस बहुमुल्य विरासत को लोटाया हैं, 2016 और 2021 में भी, जब मैंने अमेरिका की यातरा की थी, तब भी कई कलाकुर्तियां भारत को लोटाई गई थी, मुझे विश्वास हैं, कि ऐसे प देश भर में जागरूत्ता बढ़ेगी, इससे हमारी सम्रुद्य विरासत से देश वास्यों का लगाओ भी और गहरा हुगा, मेरे प्यारे देश वास्यों, देव भूमी उतराखन की कुछ माताओं और बहनों ने, जो पत्र मुझे लिखे हैं, वो भावुक कर देने वारे उन्होंने अपने बेटे को, अपने भाई को खूब सारा आशिरवात दिया है, उन्होंने लिखा है कि उन्होंने कभी कलपना भी नहीं की थी, कि हमारी सांसकुरुतिक धरोहर रहा भोजपत्र उनकी आजिविका का साधन बन सकता है, आप सोच रहे होंगे कि या पुरा जजरा है क्या? साथियों, मुझे ये पत्र लिखे हैं चमोली जिले की नीती माना घाटी की महिलाओने, ये वो महिला हैं जिन्होंने पिछले साल अक्तूबर में मुझे भोज पत्र पर एक अनूठी कलाकृती भेंट की थी, ये उपहार पाकर मैं भी बहुत अभीबूत हो गया, आखिर हमारे हां प्राचीन कार्ट से हमारे शास्त्र और ग्रंत इनी भोज पत्रों पर शहजे जाते रहें, महाभारत भी तो इसी भोज पत्र पर लिखा गया था, आदेव भूमी की ये महलाए इस भोज पत्र से बेहद ही सुन्दर सुन्दर कलाकृतिया और स्मृत चिन बना रही है, माना गाउ की यातरा के दोरान मैंने उनके इस यूनिक प्रयास की सरहना की थी, मैंने देव भूमी आने वाले परियटकों से अपील की थी, को यातरा के दोरान जादा से जादा लोकल प्रोडक्स खरीदे, इसका वहाँ बहुत असर हुआ है, आज बोज पत्र के उत्पादों को यहां आने वाले तिर्थ्यात्री काफी पसंद कर रहे हैं और इसे अच्छे दामों पर खरीद भी रहे हैं बोज पत्र की यह प्राचिन विरासत उत्राखन की महलाओं के जीवन में खुशाली के नए-नए रंग भर रही है मुझे यह जानकर भी खुशी हुई है कि भोज पत्र से नए-ने प्रोड़क्ट बनाने के लिए राज सरकार महलाओं को ट्रेनिंग भी दे रही है राज सरकार ने भोज पत्र की दुरलब पजातियों को समुरक्षित करने के लिए भी अभ्यान शुरू किया है जिन खेत्रों को कभी देश का आखरी छोर माना गया था उन्हें अब देश का प्रथम गाउं मानकर विकास हो रहा है यह प्रयास अपनी परंपरा और संस्कृति को संजोने के साथ आर्थिक तरक्री का भी जर्या बन रहा है मेरे पहरे देश भात्षियों मन की बात में मुझसे इस बार काफी संख्या में ऐसे पत्र भी मिले हैं जो मन को भूत ही संतोस देते हैं यह चिठी उन मुस्लिम महलाओं ने लिखी हैं जो हाल ही में हज यात्रा करके आई हैं उनकी यात्रा कई माईनों में बहुत खास है यह वो महलाएं हैं जिनों ने हज की यात्रा बिना किसी पुरुस सहयोगी या महरम के बिना पुरी की हैं और यह संख्या सोपचास नहीं बलकी चार हजार से जादा है यह एक बड़ा बडलाव है पहले मुस्लिम महलाओं को बिना महरम हज करने की इजाजत नहीं थी मैं मन की बात के माध्यम से सौदी अरब सरकार का भी रदय से आभार व्यक्त करता हूँ बिना महरम हज पर जा रही महलाओं के लिए खास तोर पर विमेन कोडिनेटर्स नियुक्ति की गई थी साथियों बीते कुछ वर्सों में हज पॉलिस में जो बड़ाओं किये गए हैं उनकी भरपूर सराना हो रही है हमारी मुस्लिम माताओं और बहनों ने इस बारे में मुझे काफी कुछ लिखा है अब ज्यादा से ज्यादा लोगों को हज पर जाने का मौका मिल रहा है हज यात्रा से लोटे लोगों ने विशेश कर हमारी माताओं बहनों ने चिठी लिख कर जो आशिरवाद दिया है वो अपने आप में बहुत प्रह रख है मेरे प्यारे देशवासियों जम्मु कश्मीर में मुझिकल नाइट्स हो हाई एल्टीटूर में बाइक रेलीज हो चन्डिगड के लोकल कलब हो और पंजाब में धेर सारे स्पॉर्ट्स ग्रुप्स हो ये सुनकर लगता है एंटरेइन्मेंट की बात हो रही है एडवेंचर की बात हो रही है लेकिन बात कुछ और है ये आयोजन एक कॉमन कॉज से भी जुड़ा हुआ है और ये कॉमन कॉज है ड्रक्स के खिलाब जागरुकता अभ्याँ जम्मु कश्मीर के युवाओं को ड्रक्स से बचाने के लिए कई इनोवेटिव प्रयास देखने को मिले हैं यहां मुजिकल नाइट, बाइक रेली जैसे कारिकम हो रहे हैं चंडीगर में इस मैसेज को स्प्रेड करने के लिए लोकल क्लब्स को इससे जोड़ा गया है वे इन्हें बादा कलब्स कहते हैं बादा यानि विक्टरी अगेंस्ट ड्रग्स एब्यूस पंजाब में कई स्पॉर्ट्स ग्रूप्स भी बनाए गए हैं जो फिटनेस पर ध्यान देने और नशा मुक्ति के लिए एवरनेस केंपेंज चला रहे हैं नशे के खिलाब अभ्यान में युवाओं की बढ़ती भागीदारी बहुत उत्सा बढ़ाने वाली हैं ये प्रयास भारत में नशे के खिलाब अभ्यान को बहुत ताकत देते हैं हमें देश की भावी पीडियों को बचाना है तो उन्हें ड्रक्स से दूर रखना ही होगा इसी सोच के थाथ 15 अगस्त 2020 को नशाम मुक्त भारत अभ्यान के सुर्वाजान की गई थी इस अभ्यान से 11 करोड से जादा लोगों को जोड़ा गया है दो हफ्ते पहले ही भारत ने ड्रक्स के खिराब बहुत बड़ी कारवाई की है ड्रक्स की करीब डेड़ लाक किलो की खेप को जब्त करने के बाद उसे नश्ट कर दिया गया है भारत ने 10 लाक किलो ड्रक्स को नश्ट करने कानों का रिकॉर्ड भी बनाया है इन ड्रक्स की कीमत बारा हजार करोड रुपे से भी जादा थी मैं उन सभी की सरहना करना चाहूंगा जो नशा मुक्ति के इसे नेक अभ्यान में अपना योगदान दे रहे हैं नशे की लत नशिर परिवार बलकि पूरे समाज के लिए बड़ी परिशानी बन जाती है ऐसे में ये खत्रा हमेशा के लिए खत्म हो इसके लिए जरूरी है कि हम सब एक जुठ होकर इस दिशा में आगे बड़े मेरे पहरे देशवांचियों जब बार ड्रक्स और युवा पीडी की हो रही हैं तो मैं आपको मद्य प्रदेश की एक इंस्पाइरिंग जर्नी के बारे में भी बताना चाहता हूँ ये इंस्पाइरिंग जर्नी है मिनी ब्राजील की आप सोच रहे होंगे कि मद्यप्रदेश में मिनी ब्राजिल कहां से आ गया यही तो ट्पिष्ट है MPK शड़ोर में एक गाउं है विचारपूर विचारपूर को मिनी ब्राजिल कहा जाता है मिनी ब्राजिल इसलिए क्योंकि यह गाउं आज फुटबॉल के उभरते सितारों का गड़ बन गया है जब कुछ हपते पहले मैं शड़ोर गया था तो मेरी मुलाकात वहां ऐसे बहुत सारे फुटबॉल खिलाडियों से हुई थी मुझे लगा कि इस बारे में हमारे देश वाज़ों को और खास कर युवा साथियों को जुरूर जानना चाहिए साथियों विचारपूर गाउं के मिनी ब्राजिल बनने की आत्रा दो धाई दसक पहले शुरू हुई थी उस दौरान विचारपूर गाउं अवैद सराप के लिए बदलाम था नशे की गिर्ट में था इस माहोल का सबसे बड़ा नुक्सान यहां के युवाओं को हो रहा था एक पूरवर नेशनल प्लेयर और कोच रईस एहमत ने इन युवाओं की प्रतिभा को पहचाना रईश जी के पास संसाधन जाता नहीं थे लेकिन उन्होंने पूरी लगन से युवाओं को फुटबॉल सिखाना शुरू किया कुछ साल के भीतर ही यहां फुटबॉल इतनी पॉपिलर हो गई कि विचारपूर गाउं की पहचान ही फुटबॉल से होने लगी अब यहां फुटबल क्रांती नाम से एक प्रोग्रेम पी चल रहा है इस प्रोग्राम के तहट इवाओं को इस खेल से जोड़ा जाता है और उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है यह प्रोग्राम इतना सफल हुआ है कि विचार पूर से नेशनल और स्टेट लेवल के चालिस से ज़्यादा खिलाडी निकले हैं यह फुटबल क्रांती अब धीरे धीरे पूरे शेत्र में फेल रही है सहडोल और उसके आसपास के काफी बड़े इलाके में बारा सो से ज़्यादा फुटबल क्लब बन चुके हैं यहां से बड़ी संख्या में ऐसे खिलाडी निकल रहे हैं जो नेशनल लेवल पर खेल रहे हैं फुटबल के कई बड़े पुर्व खिलाडी और कोच आज यहां युवाओं को ट्रेनी दे रहे हैं आप सोचिए एक आदिवासी इलाका जो अवैद सराब के लिए जाना जाता था नश्य के लिए बननाम था वो अब देश की फुटबल नरसरी बन गया है इसलिए तो कहते हैं जहां चाह वहां राह हमारे देश में प्रतिभाओं की कमी नहीं है जरुरत है तो उन्हें तलाशने की और तराशने की इसके बाद यही युवाओं देश का नाम रोशन भी करते हैं और देश की विकास को दिशा भी देते हैं मेरे प्यारे देश्वास क्यों? आजादि के 75 साल पूरे होने के अवसर पर हम सभी पूरे उत्सा से अमरित महोत्सों मना रहे हैं। अमरित महोत्सों के दोरान देश में करीब करीब दो लाग कारकमों का आयोजन किया गया है। ये कारकम एक से बढ़कर एक रंगों से सजे थे, विविदता से भरे थे। इन आयोजनों की एक खुबसूरती ये भी रही। इन में रिकार्ड संख्या में युवाओं ने हिस्सा लिया। इस दोरान हमारे युवाओं को देश की महान विभूतियों के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला। पहले कुछ महिनों की बात करें तो जन भागीदारी से जुड़े कई दिल्चस्प कारकम देखने को मिले। ऐसा ये कारकम था दिव्यांग लेखकों के राइटर मिट का आयोजन इसमें रिकॉर्ड संख्या में लोगों की सहभागीता देखी गई। वहीं आन्द प्रदेश के तिरुपती में राष्ट्रिय संस्कृत संबेलन का आयोजन हुआ। हम सभी जानते हैं कि हमारे इतिहास में कीलों का, फोर्ट्स का कितना महत्व रहा है। इसी को दर्साने वाली एक केम्पेंग, कीले और कहानिया, यानि फोर्ट्स से जुड़ी कहानिया भी लोगों को खुब पसंद आई। साथियों, आज जब देश में चारों तरब अमरित महत्व की गुंज है, पंदरा अगस्त पास ही हैं, तो देश में एक और बड़े अभ्यान की शुरुआत होने जा रही है। शहीद वीर विरांगनाओं को सनमान देने के लिए मेरी माटी मेरा देश अभ्यान शुरू होगा। इसके तहट देश भर में हमारे अमर बलिदानियों की स्मृति में अनेक कारकम आयोजित होंगे। इन विभूतियों की स्मृति में देश की लाखो ग्राम पंचायतों में विशेश सिलालेग भी स्थापित किये जाएंगे। इस अभ्यान के तहट देश भर में अम्रित कलस यात्रा भी निकाली जाएगी। देश के गाउं गाउं से कौने कौने से पचतर सो कलसों में मिट्टी लेकर ये अम्रित कलस यात्रा देश की राजधानी दिल्ली पहुँचेगी। ये यात्रा अपने साथ देश के अलग-अल फिर नेशनल बॉर मेमोलेर के समीत अमरित वाटिका का अंद्रिमान किया जाएगा। ये अमरित वाटिका एक भारत स्वेष्ट भारत का भी बहुती भव्य प्रतिक बनेगी। मैंने पिछले साल लाल के लिए से अगले पचीस वर्षों के अमरित काल के लिए पंच प्राण की बात की थी। दिवस के अवसर पर हर घर तिरंगा भ्यान के लिए जजबपुरा देश एक साथ आया था वैसे ही हमें इस बार भी फिल से हर घर तिरंगा फैराना है और इस परंपरा को लगातार आगे बढ़ाना है। इन प्रयासों से हमें अपने कर्तवियों का बोध होगा देश की आज़ादी के लिए दिये गए असंख्य बलिदानों का बोध होगा आज़ादी के मुल्य का एसास होगा। इसलिए हर देशवासी को इन प्रयासों से जुरूर जुड़ना चाहिए। मेरे प्यारे देशवासीों मन की बात में आज बस इतना ही। अब कुछी दिनों में हम 15 आगस्त आज़ादी का ये महान परव का हिस्सा बनेंगे। देश की आज़ादी के लिए मर मिटने वालों के ओक हमेशा याद रखना है। हमें उनके सपनों को सच करने के लिए दिन रात महनत करनी है। और मन की बात देश वाच्चों की इसी महनत को उनके सामूही प्रयासों को सामने लाने का ही एक माध्यम है। अगली बार कुछ नए विश्रों के साथ आप से मुलाकात होगी, बहुत बहुत धेनवाद, नमस्कार झाली जमस्कार